नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ खुशबू। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। Cabinet reshuffle के बाद पीएम मोदी ने की मंत्रिमंडल के साथ पहली बैठक। वर्चुअल कैबिनेट बैठक में लिए गए कई अहम फैसले। Modi cabinet फेरबदल पर Congress को लग रही मिर्ची, Rahul ने व्यंग करते हुए कहा कि अब देश में नहीं होगी टीकों की कमी। NHRC की टीम ने Murshidabad का किया दौरा, कहा BJP को वोट देने के कारण Police कर रही है अत्याचार। भारत सरकार के IT नियम मानेगा ट्विटर, आठ हफ्ते के अंदर करेगा Grievance Officer की नियुक्ति। और अफगानिस्तान से अमेरिका के निकलते ही चौराहे पर खड़ा रह गया Pakistan, अब एक बड़ी मुसीबत के गले पड़ने की उम्मीद। पहली खबर मोदी मंत्रिमंडल विस्तार से जुड़ी है। आज पीएम मोदी ने अपने नए मंत्रियों के साथ पहली कैबिनेट बैठक की। इस वर्चुअल बैठक में कई अहम फैसले लिए गए। दरअसल दूसरी बार प्रधानमंत्री के तौर पर पदभार संभालने के बाद मोदी मंत्रिमंडल का ये पहला विस्तार और बदलाव था। पीएम मोदी ने मई 2019 में सत्तावन मंत्रियों के साथ अपना दूसरा कार्यकाल शुरू किया था। इस फेरबदल और विस्तार से पहले कई दौर की बैठकें की गई और पीएम मोदी, केंद्रीय मंत्री अमित शाह, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित कुछ वरिष्ठ नेताओं ने मंत्रियों के कामकाज की समीक्षा बैठक की थी। डॉक्टर साहब, इस बैठक में कौन-कौन से अहम फैसले लिए गए?
देखिए, इस बैठक का जो सबसे मूल मंत्र जो है वो ये था कि जो नए मंत्री जिन्होंने शपथ ली है उनको एक बाकायदा गाइडलाइन देने का।
जी। जी।
प्रधानमंत्री मोदी ने सात बातें कही हैं इन लोगों को कि ये सात आदेश, ये सात मंत्र हैं जो प्रधानमंत्री मोदी के मंत्रिमंडल में रहने के लिए अनिवार्य हैं। इसमें जो सबसे पहला जो आदेश है कि जीरो टॉलरेंस ऑन करप्शन, कोई भी भ्रष्टाचार के ऊपर जरा सा भी कोई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
जी।
ये इंश्योर करना इन नए मंत्रियों को इस, इसके लिए इंश्योर करना होगा। दूसरी बात, इनोवेशंस के ऊपर कहा गया कि भाई जो काम काज का जो तरीका है वो पुराने ढर्रे से नहीं होगा, आप इनोवेशंस को जो है प्राइमेसी दीजिए। तीसरा जो अहम पॉइंट है वो ये है कि डिलीवरी एंड परफॉर्मेंस के ऊपर सबकी निगाहें होनी चाहिए कि आपको जो काम दिया जाता है वो सही वक्त पे डिलीवर हो, परफॉर्मेंस अपने अपने डिपार्टमेंट का बढ़िया हो, न सिर्फ परफॉर्मेंस हो बल्कि आप जनता के साथ कांटेक्ट में रहें, मतलब सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए आपको सरकार के कामकाज, अपने विभाग के कामकाज को देश को बताना भी आपका दायित्व है। एक और अहम बात इन लोगों को कहा गया है कि 15 अगस्त तक ये लोग दिल्ली नहीं छोड़ के जाएंगे। दिल्ली इसलिए नहीं छोड़ के जाने के लिए कहा गया है कि ताकि ये लोग, इन लोगों को कहा गया है कि ये लोग अपने डिपार्टमेंट्स के कामकाज को अच्छी तरीके से समझें। मानसून सत्र के दौरान इनको कई सारे सवालों का जवाब देना होगा, उसकी तैयारी के लिए कहा गया है। और साथ ही साथ ये भी इन्हें कहा गया है कि पार्लियामेंट सेशन जब होते हैं उसमें किसी भी मंत्री को एब्सेंट नहीं होना है। ऐसा नहीं कि जिस तरीके से पहले हिंदुस्तान में सरकारें चलती थी कि पार्लियामेंट सेशन चल रहा है और सारे मंत्री जो हैं वो अपने अपने काम में व्यस्त हैं, कोई पार्लियामेंट नहीं आ रहा है, तो ये सारी चीज़ें बर्दाश्त नहीं की जाएंगी। तो मोदी सरकार में मंत्री पद लेना तो मुश्किल काम है ही, लेकिन वहाँ बने रहना उससे भी कहीं ज़्यादा मुश्किल काम है।
जी, तो मोदी ने अपने मंत्रियों को जो मूल मंत्र दिया है, उम्मीद की जाती है कि उस पथ पर चलकर मोदी की ये जो नई सेना है वो देश की तस्वीर बदलकर रख देगी। अब रुख करते हैं दूसरी खबर का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कैबिनेट फेरबदल से विपक्षियों को कुछ ज्यादा ही मिर्ची लग रही है। आज फेरबदल को लेकर इशारों इशारों में राहुल गांधी ने हैशटैग चेंज के साथ ट्वीट किया। क्या इसका मतलब है कि अब टीकों की और कमी नहीं होगी? बता दें कि कर्नाटक, राजस्थान और पश्चिम बंगाल समेत कई राज्यों ने वैक्सीन की कमी की शिकायत की थी। पूर्व वित्त मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम ने कहा कि नए स्वास्थ्य मंत्री का पहला काम देश में टीकों की उचित और निर्बाध आपूर्ति सुनिश्चित करना होना चाहिए। इससे पहले कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने ट्वीट करके कहा था कि जिस महामारी का प्रबंधन नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के माध्यम से किया जा रहा है, उसके चेयरमैन पीएम स्वयं हैं। क्या वो भी अपने गैर जिम्मेदाराना व्यवहार की जिम्मेदारी लेंगे? डॉक्टर साहब, कांग्रेस कह रही है कि खराबी इंजन में है, बदले डिब्बे जा रहे हैं।
देखिए, कांग्रेस पार्टी का इंजन भी ख़राब है और डिब्बे भी बहुत पुराने हो गए हैं, तो जो ट्रेन डिरेल हो चुकी है उसके बारे में बात क्या करना।
जी।
लेकिन मुझे ताज्जुब इस बात की है कि जिस लेवल पे जाकर कांग्रेस पार्टी, इनफैक्ट कांग्रेस के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से जिस तरह के थर्ड क्लास की राजनीति की जा रही है वो वाकई शर्मनाक है। आप हर्षवर्धन साहब के ऊपर कटाक्ष कर रहे हो, मीम्स बना रहे हो, रविशंकर प्रसाद के ऊपर आप जो है वो मीम्स बना रहे हो, उल्टी पुल्टी बातें, पर्सनल अटैक आप कर रहे हो। ये कोई ट्रोल करे तो बात समझ में आता है। कांग्रेस पार्टी के ऑफिशियल हैंडल से ऐसा सारी चीज़ें हो रही है, ये बताता है कि कितना ज़्यादा आइडियोलॉजिकली बैंकरप्ट हो चुकी है, माने वैचारिक दृष्टि से दरिद्र हो चुकी कांग्रेस पार्टी। और ये क्यों वैचारिक दरिद्रता क्यों है?
जी।
क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी ने अपने इस मेगा एक्सपेंशन में पूरी तरीके से इंश्योर किया कि जो ये तथाकथित टुकड़े टुकड़े गैंग, ये जो लेफ्ट लिबरल मीडिया है, इन लोगों का जो ट्रेडिशनल तरीका है सरकार के ऊपर हमला करने का, उन सारे सवालों का जवाब इन्होंने पहले ही दे दिया। अब इन काउंट करते हैं भाई कितनी जाति के किस लोगों को दिया गया, तो अब तो ये तो उसमें कोई शिकायत कर नहीं सकते। सत्ताईस सत्ताईस जो है अब ओबीसीज हैं, तेरह एससी हैं, आठ एसटी हैं, पांच माइनॉरिटी के लोग हैं। तो ये सारी जो जितनी भी जो क्रिटिसिज्म इस बदलाव के बारे में हो सकती थी, प्रधानमंत्री ने इंश्योर किया कि ये सारी चीज़ें ना हो। और इसलिए जब कुछ नहीं बचा तब ये गटर पॉलिटिक्स पे उतर आए।
जी, तो कांग्रेस को तो कम से कम ये बात नहीं कहनी चाहिए, क्योंकि कांग्रेस का इंजन तो इतना खराब है कि कांग्रेस रूपी जहाज क्रैश होने की कगार पर पहुंच गया है। अब बात बंगाल की। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव के बाद हुई हिंसा के मामले में कलकत्ता हाईकोर्ट के निर्देश पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग NHRC की टीम गुरुवार को Murshidabad पहुंची। टीम के सदस्यों ने हिंसा प्रभावित इलाकों का दौरा किया। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के उपाध्यक्ष और चुनाव के बाद की हिंसा को लेकर बनी NHRC team के सदस्य आतिफ रशीद ने आज Murshidabad एसपी से बातचीत की। आतिफ रशीद ने कहा कि जनता पुलिस से डरी हुई है, उनकी गलती ये है कि उन्होंने बीजेपी को वोट दे दिया। मतदान के लिए पुलिस अत्याचार क्यों कर रही है? पुलिस पीड़ितों को शिकायत दर्ज न करने की धमकी दे रही है। गौरतलब है कि बीजेपी ने बंगाल में विधानसभा चुनाव के बाद बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ मारपीट, उनकी दुकानें लूटने और उनके घरों की औरतों के साथ दुर्व्यवहार किए जाने का आरोप लगाया था। बीजेपी का कहना है कि बंगाल में सत्तारूढ़ ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी के कार्यकर्ता बीजेपी के लोगों को निशाना बना रहे हैं। डॉक्टर साहब, क्या इन सब के बाद भी किसी तरह की कार्रवाई की कोई उम्मीद की जा सकती है?
देखिए, अगर NHRC की टीम, वो सात लोगों की टीम
जी। जी।
अलीगढ़ या उत्तर प्रदेश के किसी शहर में होती, इस तरह का बवाल मचा हुआ होता, हजारों की संख्या में महिलाओं के साथ रेप और गैंग रेप हुआ होता, पचास के आसपास हत्याएं हो गई होती पॉलिटिकल, लाखों लोग स्टेट को अपने छोड़ के, अपने घरों को छोड़ के कहीं दूसरी जगह छिपे हुए होते, तो NHRC की टीम के साथ साथ सौ सौ टेलीविजन कैमरा जो है साथ चलते, ये लाइव चल रहा होता कि ये टीम यहां पहुंची, यहां पे ये दर्द है, वहां पे वो है।
जी।
लेकिन पूरी तरीके से मीडिया सन्नाटा।
इससे मीडिया के चरित्र का पूरा पूरा आभास इस देश की जनता को हो गया है कि अगर हिंदू मारे जाते हैं, हिंदुओं का कत्ल होता है, हिंदू महिलाओं के साथ बलात्कार होता है, तो सब लोग चुप रहेंगे। NHRC की टीम जो बंगाल में घूम रही है, जो तहकीकात कर रही है, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको याद रखना चाहिए कि यही टीम, यही शख्स, यही मेंबर्स जब जादवपुर में 40 हिंदू मकानों को जिन्हों जिन्होंने पूरी तरीके से ढा दिया था, उसकी तहकीकात के लिए जब पहुंचे थे तो तृणमूल के गुंडे ने उन्हें वहां से दौड़ा के भगा दिया था, पुलिस नहीं आई थी। जिसके बाद कलकत्ता हाईकोर्ट ने बहुत ही इसको सख्त लफ्जों में ये कहा था कि वो तमाम एसपी, डीएम, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए जो जादवपुर से जो लोग इन्वॉल्व थे। साथ ही साथ तमाम डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स और एसपीज को ये आदेश दिया गया था कि ये टीम जहां जहां जा रही है इन्हें पूरी तरीके से सुरक्षा प्रदान किया जाए और जितने भी केसेस सामने आए हैं उसमें एफआईआर दर्ज किया जाए और जितने भी कागजात हैं इन अधिकारियों से कोर्ट ने साफ-साफ कहा है कि ये सब के सब आप सुनिश्चित करेंगे कि ये डिस्ट्रॉय नहीं होते हैं, गायब नहीं होते हैं, अदरवाइज हमें कुछ एक्शन लेना पड़ जाएगा। तो कलकत्ता हाई कोर्ट का जब डंडा लगा है तो ममता बनर्जी की ये जो राक्षसी सरकार है उसको कुछ होश आई है। बहुत ही जिसको कह सकते हैं सेंसिटिव इलाके में NHRC की टीम घूम रही है। ये मालदा, दिनाजपुर, Murshidabad, वहां पे हिंदुओं के खिलाफ अत्याचार हुआ है और इसका हिसाब NHRC देगी और ये सारी रिपोर्टें सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा एज ए पार्टी वो दर्ज किया जाएगा।
जी, तो NHRC की टीम कहीं पर पहुंचे ना पहुंचे ये एक अलग बात है, लेकिन बंगाल में जो कुछ भी हो रहा है वो सबके सामने है, सबको साफ-साफ दिखाई दे रहा है, फिर भी न जाने क्यों कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा है। अब बात चौथी बड़ी खबर की। ट्विटर ने दिल्ली हाई कोर्ट को हलफनामा दाखिल कर सूचित किया है कि IT नियमों के अनुपालन में शिकायत निवारण अधिकारियों को नियुक्त करने में आठ हफ्तों का समय लगेगा। ट्विटर ने अदालत को यह भी बताया है कि वो भारत में एक संपर्क कार्यालय स्थापित करने की प्रक्रिया में है जो उनका स्थायी फिजिकल कॉन्टैक्ट एड्रेस होगा। ट्विटर ने यह भी कहा कि वो 11 जुलाई तक नए IT नियमों के अनुसार अपनी पहली अनुपालन रिपोर्ट पेश करेगा। इसके साथ ही उसने कहा कि वो नए IT नियमों का पालन करने का प्रयास कर रहा है। हालांकि ट्विटर नियमों की वैधता और अधिकारों को चुनौती देने का अधिकार सुरक्षित रखता है। ट्विटर ने हलफनामे में बताया कि चीफ कंप्लायंस ऑफिसर के लिए ट्विटर द्वारा भर्ती भी निकाली गई है। डॉक्टर साहब, आखिरकार ऊंट पहाड़ के नीचे आ ही गया।
देखिए, हिंदुस्तान के अंदर अगर आपको ऑपरेट करना है तो हिंदुस्तान के कानून को मानना पड़ेगा।
जी।
ये कोई टिम्बकटू नहीं है। हिंदुस्तान एक ग्लोबल पावर है और यहाँ पे एक वाइब्रेंट डायनामिक डेमोक्रेसी है। यहाँ एक बहुत ही सशक्त और जीवित जुडिशरी का पूरा सिस्टम है। और ऐसे में ये जो ट्विटर, जिन्हें ये आभास हो गया था कि वो कुछ पॉलिटिकल लीडर्स, कुछ विपक्षी पार्टियों के साथ घालमेल करके वो सरकार को झुका सकता है, तो ये कन्फ्यूज़न तो अब इनको दूर करना पड़ेगा। आईटी मिनिस्टर बदल दिए गए हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि आईटी मिनिस्टर जो नए बने हैं उनका पहला पब्लिक बयान ही यही है कि ट्विटर को अगर हिंदुस्तान में ऑपरेट करना है तो हिंदुस्तान के कानूनों को मानना पड़ेगा। लेकिन जो खबरें आ रही हैं, जो कोर्ट के अंदर इन्होंने हल्फनामा दिया है, ये मुझे लग रहा है कि अभी भी बहुत सारी चीज़ें वो छुपाने की कोशिश में लगा हुआ है। आठ महीने का, आठ सप्ताह का वक्त किस लिए चाहिए आपको? बाकी सारे सोशल प्लेटफॉर्म्स ने तो मान लिया है कानून को। और जब तक आप लेट करेंगे, जितना आप लेट करेंगे, तब तक वो जो इंटरमीडिएरी होने के कारण जो सहूलियत थी वो सहूलियत आपको नहीं दी जाएगी। और तो और जो तमाम तरह के जो केसेस आपके ऊपर लग रहे हैं, चाइल्ड ट्रैफिकिंग का, चाइल्ड पोर्नोग्राफी का, इसका जवाब हिंदुस्तान के कानून के हिसाब से दिया जा, लिया जाएगा और दंड भी हिंदुस्तान के कानून के मुताबिक दिया जाएगा। इससे ट्विटर बच नहीं सकता,
जी, तो ट्विटर को कहीं ना कहीं इस बात का एहसास हो गया है कि, कि उसका सबसे बड़ा मार्केट उससे छूट ना जाए, वरना ट्विटर के अंदर अहंकार की कोई भी कमी नहीं दिख रही थी। आखिरी खबर पाकिस्तान से जुड़ी है। अफगानिस्तान में दशकों तक चले युद्ध के बाद अब अमेरिका बाहर निकल गया है, जिसके बाद से तालिबान की ताकत बढ़ती जा रही है और लोगों ने दूसरे देशों की ओर रुख करना शुरू कर दिया है। अफगानिस्तान में अब गृह युद्ध होने की आशंका है, जिसके सबसे ज्यादा नुकसान अफगानिस्तान के बाद पाकिस्तान को उठाना पड़ सकता है। पाकिस्तान को पड़ोसी देश अफगानिस्तान में गृह युद्ध की स्थिति में करीब पांच लाख नए अफगान शरणार्थियों के देश में आने की उम्मीद है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक युद्ध प्रभावित अफगानिस्तान में तालिबान आतंकवादी तेजी से बढ़त हासिल कर रहे हैं। पाकिस्तानी अधिकारियों का कहना है कि इस बार शरणार्थियों को देश के बसावट वाले हिस्सों में जाने देने की बजाय सीमावर्ती इलाकों में विशेष शिविरों में रखा जाएगा। पूर्व सोवियत संघ के आक्रमण के बाद अफगान शरणार्थी पाकिस्तान आने लगे थे। पाकिस्तान उन्हें वापस भेजने पर जोर दे रहा है, लेकिन अगर अफगानिस्तान गृह युद्ध में फंसा तो उसे नए शरणार्थियों का सामना करना पड़ सकता है। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान एक मुसीबत से निकलता नहीं और दूसरी मुसीबत में फंस जाता है, ऐसा क्यों होता है उसके साथ?
क्योंकि पाकिस्तान की यही नीति है, यही उसका डेस्टिनी है।
जी।
आप एक रोग स्टेट तैयार करोगे, एक मिलिट्री स्टेट आप तैयार करोगे जहां आतंकवादी की फैक्ट्री चलाओगे आप, तो आपको आज न कल तो उसका पनिशमेंट मिलना ही है। ये तालिबान पाकिस्तान में इतना एक्टिव हुआ क्यों, किस वजह से? सारी ट्रेनिंग आईएसआई ने दी, पाकिस्तानी आर्मी तालिबान को खड़ा करता है, फिर उससे दुश्मनी भी हो जाती है, तालिबान भी अलग अलग हिस्सों में बढ़ जाता है।
तालिबान का एक हिस्सा Pakistan में ही ऑपरेट कर रहा है। आप देखिए, बहुत सारे और जो आतंकवादी संगठन हैं जो अफगानिस्तान में ऑपरेट करते हैं, उनका ठिकाना सब कुछ वो Pakistan है।
जी।
ये आपके अपने ही लोग हैं। और सबसे बड़ी बात, कई सारे पाकिस्तानी अधिकारी, कई सारी पाकिस्तानी मिलिट्री ऑफिसर्स, कई सारे डिप्लोमेट्स ये साफ साफ कह रहे हैं कि हमसे बहुत बड़ी गलती हुई थी। तो आपने आतंकवाद के जरिए अफगानिस्तान में अपना वर्चस्व बनाने की आपने कोशिश की, तो आम जनता तो वहां से तो भागेगी ही। अब गृह युद्ध का माहौल आ रहा है, गृह युद्ध का माहौल आ रहा है। और सबसे दुखद बात यह है Pakistan के लिए कि अफगानिस्तान की जनता Pakistan को एक दुश्मन मुल्क समझती है। अब वहीं पे वहां पे गृह युद्ध होगा, लोग भागेंगे, और Pakistan के पास इतना सामर्थ्य भी नहीं है कि जो अफगानिस्तान Pakistan का जो बॉर्डर है उसको पूरी तरीके से सील कर सके। जैसे Pakistan से कोई हिंदुस्तान की तरफ कोई भी परिंदा पर नहीं मार सकता, एक्सोडस नहीं हो सकता कि भाई शरणार्थी आ रहे हैं उनको रोका नहीं जा सकता। तो ये सारी चीज़ें Pakistan के डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के लिए तो एक एम्बेरसमेंट है ही। वहाँ की सरकार को बताना पड़ेगा भाई ऐसा क्या हो गया। और दूसरा कि ये जो माइग्रेंट्स जब आते हैं आपके इलाके में तो कई सारे सोशल पॉलिटिकल मुद्दे भी जो है वो बन जाते हैं। जैसे असम है, हिंदुस्तान के अंदर में बांग्लादेशी मुस्लिम्स आ गए, असम के अंदर में, बंगाल के अंदर में, देखिए इस इलाका जो है वो पीसफुल नहीं है।
जी।
उसी तरीके से Pakistan में ये ये जो गृह युद्ध है जिसकी खबर आप दे रही हैं कि जो अफगानिस्तान में होने वाला है, इस बार स्थिति ये हो जाएगी कि ये गृह युद्ध अफगानिस्तान से के बॉर्डर को क्रॉस करके ये गृह युद्ध Pakistan में तब्दील हो जाएगा। Pakistan में भी गृह युद्ध की शुरुआत हो जाएगी।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।